Audio Jungle.
Hello everyone, this is Saumya, welcome to DOSAR CLASSES. आज हम पढ़ेंगे Excretory system के बारे में, जो कि class-7 का टॉपिक है। तो क्या होता है Excretory system? देखो, हमारी बॉडी में बहुत सारे सिस्टम पाए जाते हैं। डाइजेशन सिस्टम पाया जाता है, रेस्पिरेशन सिस्टम पाया जाता है, एंडोक्राइन सिस्टम पाया जाता है, नर्वस सिस्टम पाया जाता है और Excretory system पाया जाता है। तो ये सब अलग-अलग वर्क के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जैसे कि डाइजेशन सिस्टम डाइजेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, रेस्पिरेशन सिस्टम रेस्पिरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, एंडोक्राइन सिस्टम जितने भी हार्मोन को रिलीज़ करना है उसके, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, नर्वस सिस्टम हमारी बॉडी के कोऑर्डिनेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और Excretory system हमारी बॉडी से जो भी वेस्ट मटेरियल होता है उसको एक्सक्रीट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो क्या होता है excretion, सबसे पहले ये हम लोग जान लेते हैं। तो देखो, हम लोग जो फूड खाते हैं ना, उस फूड को हमारी बॉडी ब्रेक डाउन करती है। जो भी हम लोग फूड लेते हैं उस फूड को हम लोग, हमारी बॉडी ब्रेक डाउन करके सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट कर लेती है। ठीक है, अब इस कन्वर्जन में कुछ ऐसे भी मटेरियल बन जाते हैं जो हमारी बॉडी के लिए टॉक्सिक होते हैं। ठीक है, हम लोग जो भी केमिकल रिएक्शन करते हैं तो उसमें, अ, कुछ तो यूज़फुल प्रोडक्ट बनता है, कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल भी बन जाता है, है ना। तो वही जो एक्स्ट्रा वेस्ट मटेरियल होता है उसे हम कहते हैं metabolic waste. ठीक है, अब ये जो प्रोसेस कहलाती है फूड को तोड़कर ब्रेक डाउन करके सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना, मेटाबॉलिज्म कहलाती है। ठीक है, अब ये जो मेटाबॉलिज्म हुआ उससे कुछ जो वेस्ट मटेरियल निकला उसको हम metabolic waste कह सकते हैं। ठीक है, इसी metabolic waste को बॉडी से एलिमिनेट कर देना excretion कहलाता है। इसी metabolic waste को बॉडी से एलिमिनेट कर देना क्या कहलाता है, excretion कहलाता है। अब Excretory system क्या होता है, बहुत सारे ऑर्गन्स होती हैं जो मिलकर एक टीम वर्क करके इस काम को करते हैं। ठीक है, तो इस पूरे सिस्टम को कहते हैं हम Excretory system. ठीक है, consist of organs which remove metabolic waste and toxic from the body, उसे हम क्या कहते हैं, Excretory system कहते हैं। ओके, अब ये वेस्ट मटेरियल क्या-क्या हो सकते हैं जो मेटाबॉलिज्म से बनते हैं। सबसे पहले तो सबसे ज़्यादा टॉक्सिक मटेरियल होता है हमारी बॉडी में नाइट्रोजनस सब्सटेंस। अब देखो, नाइट्रोजनस सब्सटेंस जो होते हैं ये थ्री टाइप के हो सकते हैं, यूरिया, यूरिक एसिड और एक होता है अमोनिया। ठीक है, यूरिया हमारी बॉडी में बनता है, यूरिया और यूरिक एसिड, तो ये लोग यूरिन से पास आउट हो जाते हैं। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, यूरिन पास करते हैं, क्योंकि हम लोग एक, अ, मीडियम वाटर लेते हैं, और जो लोग बहुत ज़्यादा वाटर लेते हैं वो लोग अमोनिया पास करते हैं, और जो लोग बहुत कम वाटर लेते हैं वो यूरिक एसिड के फॉर्म में metabolic waste को बाहर निकालते हैं। जैसे कि बर्ड्स हैं, यूरिक एसिड के फॉर्म में बाहर निकालते हैं, और फिशेस हैं वो अमोनिया के फॉर्म में बाहर निकालते हैं, और हम लोग यूरिया यूरिन के फॉर्म में पास आउट करते हैं किसी भी वेस्ट मटेरियल को। ओके, अब ये हो गया नाइट्रोजनस वेस्ट जो बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक होता है हमारी बॉडी में, इंपॉर्टेंट है और बनता किससे है? प्रोटीन को ब्रेक डाउन करके बनता है। एक प्रोटीन जो हम लोग लेते हैं डेली डाइट में, उसको ब्रेक डाउन करने के बाद जो नाइट्रोजनस वेस्ट बनता है उसे ही हम कहते हैं नाइट्रोजनस सब्सटेंस। तो एक्सेस साल्ट और वाटर, और क्या हो सकता है, हम लोग साल्ट लेते हैं, वाटर लेते हैं, ये सब जो एक्सेस फॉर्म में हमारी बॉडी में होता है उसको भी हमारी बॉडी से रिमूव कर दिया जाता है। विटामिन्स, जो भी विटामिन्स वाटर में सॉल्यूबल होते हैं और एक्सेस हो जाते हैं हमारी बॉडी में, उसको पास आउट कर दिया जाता है as a waste material urine के थ्रू। मेडिकेशन, मेडिकेशन जो हम लोग मेडिसिन्स लेते हैं तो वो जो मेडिसिन से भी मेटाबॉलिज्म से छोटा छोटा जो भी वेस्ट प्रोडक्ट बनता है उसको भी हमारी बॉडी से बाहर निकालना ज़रूरी है, क्योंकि वो एक टॉक्सिक है, ठीक है। तो वो भी हो गया वेस्ट मटेरियल। कार्बन डाइऑक्साइड जो मेटाबॉलिज्म से बनता है सी ओ टू, उसको भी एज ए रेस्पिरेशन उसको बाहर निकालते हैं हम लोग एक्सहेल के थ्रू, ठीक है, लंग्स से। बाइल पिगमेंट, अब ये बाइल पिगमेंट क्या होता है, हमें पता है जो भी हमारी बॉडी में आर बी सीज पाई जाती हैं, यानी रेड ब्लड सेल्स पाई जाती हैं, वो सब 120 डेज़ में डेड हो जाती हैं। ये हम लोग को पता होना चाहिए कि जितनी भी आर बी सीज हैं वो 120 डेज़ में डेड हो जाती हैं, ठीक है। अब ये जो डेड होके डेड पार्टिकल्स हैं उनके, वो कहाँ जाएंगे, वो धीरे धीरे जाकर लीवर में ही स्टोर होते रहते हैं, और लीवर से बनता है bile juice. Bile juice store होता है गाल ब्लेडर में। अब यहाँ से ही यही, यही जो बाइल जूस है इसी में पाया जाता है बाइल पिगमेंट, जो बना होता है हमारे हीमोग्लोबिन से, ठीक है, जो हमारे यूरिन के थ्रू पास हो जाता है। अब यूरिन का कलर पेल येलो कलर का क्यों होता है, क्योंकि उसमें पाया जाता है यूरोक्रोम पिगमेंट, यानी हम कह सकते हैं Excretory material के साथ साथ यूरोक्रोम पिगमेंट भी बाहर निकलता है, जिसकी वजह से हमारी यूरिन का कलर पेल येलो कलर, यानी पेल येलो मतलब थोड़ा सा गंदा सा येलो कलर निकलता है। अब देखो वेस्ट मटेरियल किस किस के थ्रू निकलते हैं, तो हम लोगों ने कार्बन डाइऑक्साइड की बात की, वाटर वेपर की बात की, तो एज ए वाटर वेपर और कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है लंग्स के through, urea, uric acid, salt, water ये सब निकालता है Kidney. स्किन निकालती है, जैसे स्वेटिंग होती है हमारी बॉडी में तो उसके थ्रू भी बहुत सारा पसीना जो आता है उसमें साल्ट होता है, यूरिक एसिड होता है, वाटर वेपर होता है, लिटिल अमाउंट में मिनरल्स भी होते हैं, तो ये सब चीज़ें एक्सेस के फॉर्म में जो होती हैं वो सेटिंग से भी बाहर निकलती हैं। तो ये सब कुछ क्या है, excretion कहलाता है। लेकिन हम लोग को इस चैप्टर में पढ़ना है यूरिनरी सिस्टम। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि यूरिनरी सिस्टम में कौन-कौन से बॉडी ऑर्गन आते हैं। तो सबसे पहले आता है Kidney, दूसरा यूरेटस, तीसरा यूरिनरी ब्लैडर और चौथा है Urethra. देखो जो Kidney होती है वो बीन शेप स्ट्रक्चर होती है, पेयर में होती है, यानी नंबर ऑफ टू नंबर्स में होती है हमारी बॉडी में, ठीक है। और दोनों उस Kidney से टू पाइप निकलते हैं, ठीक है। वन kidney से इधर वाला पाइप, वन kidney से इधर वाला पाइप। अब इसी पाइप को हम कहते हैं Uretar. ओके, ये पाइप किससे कनेक्ट होते हैं? एक तरीके यूरिनरी ब्लैडर से कनेक्ट होते हैं, ठीक है। अब यूरिनरी ब्लैडर से भी एक पाइप बाहर को निकलता है जो Urethra कहलाता है, जिससे यूरिन पास होता है, ठीक है। तो ये फोर पार्ट इन्वॉल्व होते हैं यूरिन को पास आउट करने के लिए। तो इन्हीं को हम लोग एक एक करके जानेंगे क्या होते हैं। Kidney कैसी होती है? एक बीन शेप्ड स्ट्रक्चर होती है। पहले तो हम लोग शॉर्ट में देख लेते हैं। बीन शेप्ड आप लोग देख रख सकते हो, इसका स्ट्रक्चर बीन शेप है, ठीक है। और रेडिश ब्राउन कलर की होती है। लोकेशन कहाँ होती है? एब्डोमन, एब्डोमिनल जो पोर्शन होता है हमारा, उसके बैक साइड पर होती है ये, ठीक है। और राइट kidney स्लाइटली नीचे होती है। क्यों होती है? देखो आप लोग, इस साइड की kidney जो है राइट साइड की थोड़ी सी नीचे दिखाई गई है और इस साइड की kidney थोड़ी ऊपर दिखाई गई है। क्यों होती है? क्योंकि इसके जस्ट ऊपर अबव लीवर प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से राइट साइड की kidney थोड़ी सी नीचे होती है। ओके, और भी हम लोग जानेंगे आगे। यूरेटस, यूरेटस क्या होता है? देखो यहाँ से दोनों kidney से एक पाइप निकलता हुआ दिखाई दे रहा है जो यूरिनरी ब्लैडर को जा रहा है। इस पाइप से यहाँ पर जो यूरिन बनता है वो पास आउट होके ब्लैडर में स्टोर होने लगता है, ठीक है। अब यूरेनर, ये जो यूरेटस है ये कहाँ पे खुलता है? एक यूरिनरी ब्लैडर पे खुलता है। तो यूरिनरी ब्लैडर क्या होता है? यूरिनरी ब्लैडर होता है ये वाला पार्ट हमारा जो मस्कुलर एक बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है, इलास्टिक होता है, एब्डोमिनल पार्ट के बिल्कुल नीचे के साइड पे, लोअर साइड पे, ठीक है। और यहाँ पर कितना होल्ड कर सकता है? 300 टू 400 एम एल यूरिन को स्टोर कर सकता है ये ब्लैडर, ठीक है। उसके बाद इस यहीं से जब धीरे धीरे करके सिक्रीट होता रहता है, स्टोर होता रहता है ब्लैडर में, उसके बाद फिर सेंसेशन हम लोग को होता है यूरिन पास करने के लिए जब ये फुल हो जाता है, ठीक है। और इसके बाद हम लोग Urethra, ये एक पार्ट होता है Urethra जो ब्लैडर से इस तरह से एक पाइप लाइक स्ट्रक्चर होता है, लगा होता है, यहीं से हमारी बॉडी से यूरिन पास हो जाता है, ठीक है। तो ये चार पार्ट थे।